का आगबन हो चुका है अब से कुछ ही लभों के बाद पृधान मंत्री इस कण्वेंशन सेंटर को राष्ट को समर्पित कर C झाल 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 और जाय मिस्मिलालिक जाने लाँ जो देश को विक्सित राष्ट बनाने की संकल्पना को साकार करने की दिशा में प्रयासरत हैं। इस अफसर पर शद्धे मानने प्रधान मंत्री जी हम सब आपका अभिनंदन करते हैं। साथ ही यहां उपस्थित सम्मानित केंद्रे मंत्रीगर्ण, आदर निय सांसदगर्ण, उद्योग जगत की सभी विशिष्ट शक्सियतों, माइस इंडस्ट्री के सभी आमंत्रित अतिथियों, विभिन इंडस्ट्री एसोसियेशन्स, सेक्टोरल एसोसियेशन्स, मिशन्स के ट्रेट कांसिलर्ज, विभिन वैश्विक संस्थाओं के प्रमुक तदा सभी सम्मानित महानुभावों का हम स्वागत करते हैं। उमीदों की नीव पर खड़ी ये इमारत, विशाल है रूप, नए भारत का जलकता स्वरूप, उत्तम से सर्वोत्तम की भाशा तै करती, सर्विश्रेश्टा के हर स्तर को अभिव्यक्त करती, जिसमें हैं सुविधाय अपार, जो दे सकती हैं कल्पनाओं को विस्तार, 140 करोर देशवासियों के आत्म विश्वास का प्रतीक है ये, International Convention Center, भारत मंडपम, जिसकी भूमिका भी महत्रपुन है, इससे प्रतेक क्षेत्र में रचनात्मक, स्विजनात्मक आयोजन, व्यापक रूप से संभव हो सकेंगे, जो इन क्षेत्र में विकास के नई मार्ग भ शुब अवसर को देश की जीवन्त संस्कृती के विविद रंगों से सजाते हैं, विभिन कलाकारों की रंगारंग प्रस्तुती के साथ, जिसका शीर्षक है ओजस्वी, ओजस्वी के प्रथम चरण में, नृत्य प्रस्तुती में, जीवन दाइनी सूर्य की मंगला चरण प पूजा और सुजनात मक्ता नतराज की पूजा समिलित है, सूप्रसेत कलाकार संतोष नायर द्वारा इस प्रस्तुती को कोरियोग्राफ किया गया है, और म्यूजिक कामपोजीशन दी गई है, शंकर महादेवन, और तीन बार ग्रहमे पुरस्कार जीट चुके, रिकी केज के द्वारा प्रस्तुत है उजस्वी की प्रथम प्रस्तुती प्रस्तुते ल संतु छुप्रचण थ्कर नमढदेशिक स्री jointly है, बार्थम प्रस्तुत्य चुके, इस ग्राफ्रस्तुत्य ग्रुद्ण्य पार्थम प्रस्तुत्य faculty जीए प्रस्तुत्त, प्रस्तुत्य चुर्ण तंसुर्यम परने माप्या जय जय सुरवर पूजित जित दानव कलव आस्वरवर लंबो दर्दर हर हर कलव नव मेश्री भगवन्तम दणपति मति वरदम वरदम्ती मुखं सुमुखं सादर मे करदम भरदम् विपदुदधावतं धावतमलम् शमलम् शमलम् विदम अपिदददतं हत पापी शमलम् तरुणा अरुणरुचिरं तरुणं श्री कांतं कांतं कलितै कांतं कलये सुधुरंतं करुणा वरुणा लय चरणं विजितरणं शरणं करुणा वरुणा वल्चरणं विजितरणं शरणं या मोय मिनम् शरणं पृतमत सुवितरणं मेरे सुरवर पूजित जिततानव कलव सरवर लंबो दरदर हर हर कलव मेरे सुवख दिततत विए रखके विजितरणं शरणं रखके दिततत दॉवर क्याने साइड ओतितरणं क्यात विजितरणं विए्टन शरणंक्ष्ण्टन पाल-खके विजितरणं नेखिस डे करने दोड़ जड़ दो साथ मेगा ठाने दो बिसके प्रेक्षार्ण कुर्ण आटे देफिसे शेए शेत्षब फेश्टरन करते हुआ देए तरह करते हैं उसमानी धा마 मगर नचन, को बच्छिन को रुधर सुमानी खाफनीधापनी थाफनको कि अच्छिन को रादी भूदना ठाद आ नचन, को बच्छिन को जिमytes ता दानी तरन वुदना नचन, को यद भूदन इधे पर दानी ता देडै रादन Banks तिरगेट तोंता नानानाना तिरगेट तोंता नानाना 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 ओम्नम शिवाय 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 ओ श्रस्वदा प्रविक्रम प्रमत्भुजंग श्रस्वदा विनिर्गमत्क्रमस्पुरत्करालभालः व्यवाद्धि मिध्धि मिध्ध्वनुम्रुदंग दुंग मंगला ध्वनिक्रमा प्रवर्तिता प्रचंड तांड़ श्रस्वाद विनिर्गमत्क्रमस्पुरत्कराल ओम नमाशिवाई एक अद्भुत नुर्थ्य प्रस्तुति संतोष नायरची अपने समुख के साथ ओजस्वी के दूसरे चरण में हम प्रस्तुत कर रहे हैं महाराश्च्र की लोग कथा परंपरा पोवाड आज पोवाडा नय स्वरूप में हिंदी में प्रस्तुत की जा रही है जिसमें हमारे देश की विविदता की विरासत को नई युग के भारत के साथ पिरोकर प्रस्तुत की जा रही है और आज पोवाड़ा प्रस्तुत कर रहे हैं एक विशेश कलाकार दरसल वे लोग जो पोवाड़ा लिखते और गाते रहे हैं उन्हें शाहर कहा जाता है और आज शाहिर हैं संगीत नाटक अकादमी युवा पुरसकार से सम्मानित नंदेश उमप जिनका परिवार पीड़ी दर पीड़ी पोवाड प्रस्तुत करता रहा है आत्म निर्भर भारत बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ सुच्छ भारत अभ्यान का भी आहवान कर रहा है ये पोवाड और इस प्रस्तुती के अंत में पोवाड की साथ सौ कराकार एक साथ शास्त्रिय, लोक मृत्य और साथ ही साथ मुखोटा मृत्य का अध्भुत संगम भी प्रस्तुत करेंगे तो आप सब की समक्ष प्रस्तुत है ओजस्वी हमें भारत अपना प्यारा हमें भारत अपना प्यारा राज दूलारा सब से है न्यारा सारे जग में है बोलबाला हिमत वाला है मत वाला देश मेरा बड़ी शान वाला हजी जी जी कबिर गौतम कुथ आए गूरु गोविन जिनानक आए रामकृष्न परम हंस आए वर्धमान महाविर आए वर्धमान महाविर आए योगी महत मसंत आए योगी महत मसंत आए ये पावन धरती मेरी ये पावन धरती मेरी जान से प्यारी बड़ा है दुनिया में सम्मान भारतमा पे करून इचावर जान जी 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 कसम है तुमको गीता की और उस्रा मायन की कसम है तुमको ग्रंथ साहिब की वाइवल पुरान की कसम है तुमको ग्रंथ साहिब की वाइवल पुरान की कसम है हमको तुमको सबको उपर वाले की कसम है तुमको साबर मतिके महत्म गांधी की कसम है तुमको छत्रपती शिवाजी राजा की कसम है तुमको देश विरों की सुभाश बाबू की एक ही धरती एक आसमा एक ही इश्वर है एक खुन से बने हम सब ना कोई अंतर है भाईयों वहनों भारत में कई भाशाएं हैं इन सभी को एक साचे में ठानने वाला डॉक्टर बावा साब जी का सविधान है इसे सविधान ने समान शिक्षा का अधिकार दिया है इसी का धागा पकड़कर 2014 से लेकर 2023 तक भारत विकास के परम शिखर पर चड़ रहा है बेटी पढ़ाव और बेटी बजाव का नारा गुझता है स्वच्छ भारत अभी आन गाओं गाओं में चल रहा है सबका साथ सबका विकास सबका विश्वास होने लगा है देश के इस युवा शक्ती को बढ़ाव देने को आत्म निरखर भारत पूरा देश हो रहा है पेरा देश बढ़ रहा है आगे बढ़ रहा है सन दो हजार चौदा से सन दो हजार चौदा से सन दो हजार चौदा से ख्याती बड़ी हमार भारत के कती मान विकास कामों की ए चांड पे पहुचा चंद्रयान वो मेरा भारत देश महान जी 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 मढ़ प्यूजी। और कॉच्छा रहा है है याज भारत है जी जी जीो थायन भारत अयं पंधुर यं नेती कन भारत महलगू जेत साह। ओदा आयदा एंदवा σας बतितानाव जाला कुछ व्कुझत है मात्थ। व्कुझत है मात् भारतcken फॉधाय। देश प्रेम से ओध प्रोध पुवाड़ा किये प्रस्तुती अद्भुत कला का प्रदर्शन असीम है भारत की कला प्रतिभा आप सभी कलाकारों का बहुत बहुत धन्यवाद प्रेश के विभिन हिस्सों के मुखाटे जो इस नृत्व में प्रस्तुत किये गए हमारे देश की सांस्कृतिक विविधता का एक अनुपम उदाहरन ये नृत्व प्रस्तुती और अब मैं केंद्री वानी जी और उद्योग उपभोकता मामले और खादे एवं सार्वजनिक वित्रन और कपड़ा मंत्री माननिय श्रीपियूश कोईल को स्वागत संबोधन के लिए आमंत्रित करती हूँ झाल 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 भारत के और पुरे विश्व के सबसे लोग प्रिय नेता एक ऐसे व्यक्ती जिसने भारत की सोच बदली भारत की मानसिक्ता बदली और हम सब को प्रेणा दी के हम सब एक विक्सित भारत की तरफ करतव्य भावना से चल निकले ऐसे हमारे सब के श्रद्धे प्रधान मंत्री माननिय श्री डरेडर बोधी जी सभी मंत्री मंडल में माननिय मंत्री गड़ विश्व के सबसे बड़ी राजनेतिक पार्टी भारतिय जनता पार्टी के माननिय अध्यक्ष शी जगत प्रकाश लड़ा जी हमारे बीच उपस्तित अलग-अलग देशों के मिशन के प्रतिनिती अम्बासिडर्स, हाई कमिश्टर्स, एक्सिलेंसीज, सभी सन्मानिय सांसद्गान यहाँ उपस्तित भारत के उद्योग और वानिय जगत से जुड़े देश भर से आए विशेशकर जिनका निर्यात और देश की आर्थिक जगत से संबन्द है ऐसे सभी महानुभाव जो बड़ी संख्या में आज मानिय प्रदान मंत्री जी का आशिर वचन सुनने आये हैं मीडिया के हमारे मित्रों सभी सन्मानिय अधिकारी गंड भाईयों और भेनों यह हम सबका बड़ा सौभाग्या है कि मानिय प्रदान मंत्री श्री नरेदर बोदी जी ने अपने बहुत ही बिजी स्केडियूल में से आज हम सब को रूबरू मिलने के लिए समय दिया और जो उनकी सोच है जिस पकार से उन्होंने कलपना की इस भव्यर इंटरनेशनल कर्वेंशन सेंटर की जिस पकार से मानिय प्रदान मंत्री जी ने इस पूरी चीज इस पूरी योजना का शिल्प के रूप में शिल्पकार के रूप में आइडियाज दिये आर्किटेक्शनल डीटेल में गहराई से देखा हमें समय समय पे बार्क दर्शन दिया बहुत तेज निगरानी रखी क्या हो रहा है इस कारेक्रम में और गतवर्शों के हमारे श्रम जीवियों के प्रयासों से हमारे देश के आर्किटेक्ट हमारे देश के एंजिनियर हमारी देश के विभिन कॉंट्राक्टर चाहे वो मेसन हो चाहे वो कार्पेंटर हो सभी ने मिलकर अपने अतक परिश्रम से ये सुन्दर जो पूरा कॉंपलेक्स इंटरनाशनल कन्वेंशन कॉंपलेक्स बनाया है मैं उसके लिए मान्य प्रधान मंत्री जी और सभी जो जुड़े हुए इस प्रकल्प के साथ श्रम जी भी है सभी का सादुवाद करता हूँ वंदर करता हूँ मित्रो आज भारत मंडपम के लोकारपन का कारेक्रम है ये बड़ा एतियासिक दिन है क्यूंकि कई लोग यहां पर आते हैं यहां पर एक्जिबिशन्स रखते हैं अटेंट करते हैं कभी टेंट में एक्जिबिशन हो रही है कोई पंडाल लग रहा है अलग अलग प्रकार से हमने कठनाईयां जहलते हुए गत लगबग पचास वर्शों से यहां पर एक्जिबिशन्स करी देखी और एक वर्शों से किसी ने ये नहीं सोचा कि इसका आधुनी करन किया जाए इसको भारत की बढ़ती भी जो शक्ती है जो ताकत है इसका एक रूप में पेश किया जाए और जो आगे आने वाला कल है उसकी जरूरोतों के लिए तैयार किया जाए ये मानने प्रधार मंत्री जी की दूर दर्शी सोच है जो उन्होंने एक कलपना की कि अगर भारत को एक विक्सित देश बनना है तो भारत की सोच भी बदलनी पड़ेगी भारत की विवस्ताएं भी बदलनी पड़ेगी और ये जो पूरा प्रकाल बना ये एक प्रकाट से उभरते वे भारत के ततीक के रूप में आज आप सब के सामने खड़ा है मित्रो ये जो पूरा कॉंपलेक्स है यहाँ पे हमारे किसानों का उत्पादन हमारे जो सुक्ष्म लगू और मद्यमवर के MSME सेक्टर के अलग-अलग प्रोडक्स बनते हैं उन सब को हमारे आर्टिसन्स, कारिगार जिस मेकार से देश में विबिन इंडस्रीज को आज हमें विश्व को दिखाना है उसके लिए ये बहुत ही उप्युक्त स्थान अब माने प्रदान बंतरी जी ने आज देश को समर्पित करने का हमें सबय दिया और ये जो पूरा कॉंप्लेक्स है ये एक प्रकार से जो एक तरफ माने प्रदान बंतरी जी उद्योग और व्यापार को सरल करने के लिए इस अफ डूइंग बिजनेस कम्प्लाइंस बर्डन कम करना कानूनों को डी क्रिमिनलाइज करना स्टार्ट अप इंडिया को बल देना बेकिन इंडिया को प्रोचसाहत देना ऐसे अलग-अलग योजदाओं से जिस प्रकार से भारत तेज गती से आगे बढ़ रहा है उसी तरफ दूसरा जो पहलू है भारत में इंफ्रास्ट्रक्चर बने आती आधोने की इंफ्रास्ट्रक्चर हो जो आगे आने वाले कल के लिए भारत की जरूरतों को पूरा कर सके और आज अगर हम इस पूरे प्राग्रट को देखे तो ये एक संगम है हमारी विरासत का हमारी परंपराओं का और हमारे आती आधोने जो शम्ताय है उसको दिखाने का एक ये पूरा प्रकल्प आज माने प्रधान मंत्री जी देश को समर्पित करेंगे जो नाम दिया गया है भारत मंडपप ये वास्तव में भगवान बशेश्वरा ने एक समय अनुभव अनुभव मंडपप के नाम से अब पविलियन फॉर पब्लिक सेरिमनीज जा जनता का दर्बार लग सके जनता कारिक्रव कर सके ऐसी एक कल्पना आज से लगबग 800 साल पहले भगवान बशेश्वरा ने की थी और आज हम सब के लिए बड़ी खुशी की बात है कि उसी प्रकार का एक अनुभव मंडप जो अलग-अलग व्यक्तियों के अलग-अलग विचार विमर्ष करने के लिए उपलब दोगा अलग-अलग सुविदाओं से युग्त होगा छोटे बड़े सब के लिए काम में आएगा और एक अच्छा भारत का भविश्य निर्वान करने के लिए जो मानिय प्रदाद मंत्री जी ने हमें पांच प्रण दिये जो एक विक्सित भारत बनाने के लिए 2047 तक हम सब को करतव भावना से काम करने के लिए प्रेड़ना दिये उसके लिए आज भारत मंडपम आप सब के लिए हम सब के लिए बहुती गौरफ का शन है हम सब को आगे के लिए नई सोच के साथ एक आधुलिक और विक्सित भारत बनाने के लिए प्रुच्छाहित करता है आप सब देश के कोने कोने से यहां आए आप सब का मैं धन्यवाद करता हूँ और पुना एक बहर नमन करता हूँ माने प्रदाद मंत्री जी का जिनोंने हम सब को बार्दर्शत दिया और इस देश को आगे लेके जाने के लिए इस देश की दिशा और दशा को बदलने के लिए दिन रात एक कर अपना पूरा जीवन देश और देश वासियों के लिए समर्पित किया है बहुत बहुत धन्यवाद हार्दिक धन्यवाद मानने केंद्रिवाने जी मंत्री श्रीपियूश कोईल जी मानिवर प्रतेक कारे को तैस समय में संपूर्टा की ओर लेकर जाने की मानने प्रधान मंत्री जी की सोच का ही परिणाम है भारत मंडपम जो नई भारत की पहचान है विश्व मंच पर भारत के बढ़ते कद का प्रतीक वैश्विक मंच पर भारत की उपस्तती का उद्खोश अब मैं माननिय प्रधान मंत्री जी से विनम्र अनुरोद करती हूं कि कृप्या रिमोट का बटन दबाकर पट्टिका का अनावरण कर भारत मंदपम राष्ट्र को समर्पित करें दिल्ली के दिल में एक आधुनिक स्मार्ट शहर का प्रतिबिम्ब जिसका आकार है अध्भुत और सुविधाएं वर्ल्ड क्लास जो है तेजी से विकसित हो रहे नए भारत का नया प्रतीक दिल्ली की पहचान हमारा प्रगती मैदान अब अपने नए रूप में सभी के स्वागत को तयार है 3 नवंबर 1972 अंतर राश्ट्रिय मेले एशिया 72 से शुरू हुआ प्रगती मैदान का सफर तब से लेकर आज तक ये स्थल बना कई एतिहासिक प्रदर्शनियों का हम सफर जब माननिय प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी जी के नेत्रित्व में देश तेजी से आगे बढ़ने लगा तो प्रगती मैदान के इंफ्रस्ट्रक्चर को भी 21 सदी के भारत के अनुरूब आधुनिक बनाने की जरूरत महसूस हुई ताकि नए भारत में बढ़े इस अफ डूइंग बिजनस और साथ ही इस अफ लिविग देश की राजधानी में विश्वस तरिये कायरकमों के लिए स्टेट अप दा आर्ट सुविधाय हो एक्जिबिशन हौल हो इन बातों को ध्यान में रखते हुए भारत सरकार निरंतर क्राम कर रही है और प्रगती मैदान में री डेवलोपेंट प्रजेक्ट यह अपने आप में एक उधान बनने वाद है एक सो तैइस एकड में बने इस एक्जिबिशन एंड कंवेंशन कॉम्पलेक्स की गिनिती शेंगाय और फ्रैंकफर्ट के जैसे विश्व के दस एक्जिबिशन एंड कंवेंशन सेंटर में होगी जहां 54,000 वर्ग मीटर का एर कंवेंशन सेंटर और तीन ओपन एम्फि थेटर बनाए गए हैं करीब डेर लाख वर्ग मीटर यानि 26 फुटबॉल फील्ड जितने कवर्ड एरिया में पहले प्रगती मैदान 2.0 में कुल साथ नए एक्जिबिशन हाल्स हैं इसके लेवल 3 पर बने हॉल में औस्ट्रेलिया के सिद्नी ओपरा हाउस से भी अधिक 7,000 विजिटर्स बैठ सकते हैं भारत की अध्यक्षता में आयोजित G20 के राष्ट्रा ध्यक्षों की मेजबानी का गौरवपूर्ण अवसर भी इस कन्वेंशन सेंटर के समिट रूम को मिलेगा यहां 116 देशों की इंटरनाशनल सोलर अलाइन्स का प्रतीक सूर्य द्वार है जीरों से इसरों तक भारतिय विज्ञान की कथा सुनाते प्रगती चक्र हैं विश्व सनरचना का आधार दर्शाते पंच महाभूत हैं भारत द्वारा विश्व को समर्पित योग भी है देश के विभिन प्रांतों से ली गई चुनिंदा सावक्री और कलाओं के सम्मिश्रण से बना IECC का ये भव्य रूप अपने आप में एक भारत श्रेष्ट भारत का उत्तम उदाहरण है एक तरफ जहां इस सेंटर में बड़े इंटरनाशनल इवेंट्स होंगे वहीं हमारे देश के छोटे उद्यमी, अन्नदाता और कारीगरु द्वारा वोकल फो लोकल का ये मंच भी होगा भविश्य में यहां होने वाले आयोजन भारत को विश्व की पाँचवी से तीसरी बड़ी अर्थ विवस्था बनाने में बड़ी भूमी का निभाएंगे सभी आधुनिक सुविधाओं और लेटिस टेक्नॉलोजी सपोर्ट से परिपूर्ण आई-ई-सी-सी लग्शुरी फ्लेक्सिबिलिटी लोजिस्टिकल वाइबिलिटी और सेफ्टी का एक अनोखा संगम है जहां व्यापार को बढ़ावा मिलेगा और संभावनाओं के अनेक द्वार खुलने से रोजगार स्रिजन भी होगा अतिथी देवो भवह की भावना लिए हर भारतिय का प्रतनिधित्व करता ये कंवेंशन सेंटर जी-ट्विंटी के देशों के स्वागत के लिए और वसुधैव कुटुम्बकम के सिध्धान्त का मंच बनने के लिए तैयार है जिसे आज माननिय प्रधान मंत्री देश को समर्पित कर रहे हैं भारत मंडपम देश को समर्पित करने के लिए आपका हार दिकाभार माननिय प्रधान मंत्री ची भारत ने 1 दिसंबर 2022 में एक वर्ष के लिए जी ट्वेंटी की अध्यक्षता ग्रहेंड की इस अतिहासिक आफसर को चिनहित एवं गर्वित करने के लिए आज समार्प डाक टिक्टे एवं समार्प सिक्के जारी किये जा रहे हैं मैं माननिय प्रधान मंत्री जी से साधर अनुरोध करती हूं कि जी ट्वेंटी पर दो समार्प डाक टिक्टों तथा दो समार्प सिक्कों को रिमोट का बटन दबा कर जारी करें कर दो समार्प सिक्टों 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 क बहुत बहुत धन्यवाद मानने प्रधान मंत्री जी सर्व स्पर्शी हो विकास, सर्व हित का हो विकास, समावेशी हो विकास मानने प्रधान मंत्री जी की इस अवधारना से आज देश लाभानवित हो रहा है आपकी द्रशक्ती हमें प्रेणा देती है आपके विचार हमारा मार्क दर्शन करते हैं और आपके वचन हमें नए उत्साहत के साथ आगे बढ़ने की राह दिखाते हैं मैं माननिय प्रधान मंत्री जी से करबध निवेदन करती हूँ कि आज के इस विशेश अफसर पर कृपया अपने आशीर वचन से हमें अनुग्रहित करें जोरदार तालियों से स्वागत करें माननिय प्रधान मंत्री जीका नमस्कार एक अद्भूत द्रश्य मरे सामने है भव्य है विराट है विहंगम है और यह आज का यह जो आउसर है इसके पीछे जो कलपना है और आज हमारी आखों के सामने उस सपने को साकार होते हुए देख रहे हैं तब मुझे एक प्रसिद्ध कविता की पंक्तियां गुन्गुनाने का मन करता है नया प्रात है नया प्रात है नई बात है नई किरण है जोती नई नई उमंगे नई तरंगे नई आश है सांस नई उठो धरा के अमर सपूतों उठो धरा के अमर सपूतों पुना नया निर्मान करो जन जन के जीवन में फिर से नई स्फूर्ती नव प्राण भरो आज के ये दिव्य और भव्य भारत मनपम उससे देख करके हर भारतिय खुशी से भर रहा है आनंतित है और गर्व मैसूस कर रहा है भारत मनपम आवान है भारत के सामर्थ का भारत की नई उर्जा का भारत मनपम दर्शन है और भारत की भविता का और भारत की इच्छा शक्ति का कोरोना के कठीन काल में जब हर तरफ काम रुका हुआ था हमारे देश के स्रमजीवियों ने दिन रात महनत करके इसका निर्मान पूरा किया है भारत मनपम के निर्मान से जुड़े हर स्रमिक भाई बहन को हर करमी को आज सच्चे रदय से मैं अभिनंदन करता हूं उनका साधुवात करता हूं आज सुबह मुझे इन सभी स्रम जीवियों से मिलने का मोका मिला था हमारे इन स्रमिक साध्यों को सम्मानित करने का मुझे सौभागी मिला था है आज उनकी महनत देख पूरा भारत विश्मित है भारत चकीत है मैं राजधानी दिली के लोगों को देश के लोगों को इस नए इंटरनेशनल कर्विंशन सेंटर भारत मंडपम की बहुत बहुत बधाई देता हूं यहां देश के कौने कौने से अतित्थी आये हैं मैं उन सबका रदेश से स्वागत करता हूं टीवी के माद्यम से सोशल मीडिया के माद्यम से जो करोड़ों लोग इस वक्त हमारे साथ जुड़े हुए हैं मैं उनका भी अभिनंदन करता हूं साथियों आज का दिन वैसे भी हर देश वासी के लिए बहुत आइतिहासिक है आज कारगिल विजय दिवस है देश के दुश्मनों ने जो दुश्साहस दिखाया था उसे मा भारती के बेटे बेटियों ने अपने पराक्रम से परास्त कर दिया था कारगिल युद्व में अपना बलिदान देने वाले प्रत्येक वीर को मैं कृतग्य राष्ट की तरफ से स्रधांजली देता हूं साथियों भारत मंडपम के इस नाम के पीछे और जैसाभी प्यूश्जे ने बताया भगवान बश्वेश्वर के अनुभव मंडपम की प्रेरना है अनुभव मंडपम यानी वाद और समवाद की लोकतांत्रिक पद्धती अनुभव मंडपम यानी अभिव्यक्ति अभिमत आज दुनिया ये स्विकार कर रही है कि भारत मदर अब डेमोक्रसी है तमिल नाडू के उत्तरा मेरूर में मिले शिलालेकों से लेकर वैशाली तक भारत की वाइबरन डेमोक्रसी सदियों से हमारा गवरव रही है आज जब हम आजहादी के 75 वर्ष होने पर अम्रित महुत्सव मना रहे हैं तो यह भारत मंदपम हम भारतियों द्वारा अपने लोक्तंत्र को दिया एक खुब्सुरत उपहार है कुछ हप्तवाद यही पर जी ट्वेंटी से जुड़े आयोजन होंगे दुनिया के बड़े-बड़े देशों के राष्टाध्यक्ष यहां उपस्तित होंगे भारत के बढ़ते हुए कदम और भारत का बढ़ता हुआ कद इस फव्य भारत मंदप से पूरी दुनिया देखेगी साथियों आज पूरी दुनिया इंटर कनेक्टेड हैं इंटर डिपार्नेंट हैं और वैश्विक स्तर पर विविन्द कारकमों और समीट्स की संखला लगातार चलती रहती है कि ऐसे कारकम कभी एक देश में तो कभी दिवसरे देश में होते हैं कि ऐसे में भारत में देश की राजधानी दिल्ले में अंतर राश्ट्रेस्तर का एक कन्वेंशन सेंटर होना बहुत ही जरूरी था यहां जो व्यवस्ता थी जो हॉल्स थे वो कई दसक पहले यहां बने थे पिछली शताब्दी की वो पुरानी व्यवस्ता 21 सदी के भारत के साथ कदमताल नहीं कर पा रही थी 21 सदी के भारत में हमें 21 सदी की आवशक्ताओं को पुरा करने वाला निर्मा करना ही होगा इसलिए इभव्य निर्मा यह भारत मंडपम आज मेरे देश वास्यों के सामने है आपके सामने है भारत मंडपम देश विदेश के बड़े बड़े एक्जिबिटर्स को मदद करेगा भारत मंडपम देश में कांफरेंस टूरिजम का बहुत बड़ा जरिया बनेगा भारत मंडपम हमारे स्टार्टस की शक्ति को सोकेश करने का माध्यम बनेगा भारत मंडपम हमारे सिनेमा जगत हमारे आर्टिस के परफॉर्मस का साक्षी बनेगा भारत मंदपम हमारे हस्त वसिल्पियों कारीगरों बुनकरों के परिश्रम को प्रेटफॉर्म देने का एक महत्व पूंग माध्यम बनने वाला है और भारत मंदपम आत मंदिर भर भारत और गोकल फर लोकल अभियान का प्रतिभिम बनेगा यानि इकोनामे से एकोलोगिज तक ट्रेड से टेक्नोलोजी तक ऐसे हर आयोजन के लिए ये विशाल परिशम और ये विशाल परिशर ये भारत मंदपम बहुत बड़ा मंच बनेगा साथ क्यों भारत मंदपम जैसी स्विवस्था का निर्वान कई दशक पहले हो जाना चाहिए था लेकिन शायद मुझे लगता है बहुत से कार काम मेरे आद में लिके हुए है और हम देखे हैं दुनिया में किसी देश में अगर एक अलिम्पिक समीट होता है कि पूरी दुनिया में उस देश का प्रोफाइल एक दम से बदल जाता है आज के विश्व में इन चीजों का महत्मय बहुत बड़ा हो गया है और देश का प्रोफाइल भी बहुत माइने रखता है और ऐसी ही विवस्ता है जो कुछ इनकुछ उसमें बैल्यू एडिशन करती है लेकिन हमारे देश में कुछ अलग सोच के लोग भी है न कारात्मां को सोचवान होगी कोई कमी तो है नहीं हमारे या इस निर्मान को रोकने के लिए भी नकारात्मांग सोच वालों ने क्या क्या कोशी से नहीं की खुब दुभान मचाया गया अतालतों के चक्कर काटे गया लेकिन जहां सत्य होता है वाहिश्वर भी होता है लेकिन अभी यह सुन्दर परिसर आपके अंखों के सामने मौजूद है दरसल कुछ लोगों की फित्रत होती है हर अच्छे काम को रोकने की टोकने की अब आपको याद होगा जब कर्तवेपत बन रहा था तो नजाने क्या क्या कथा चल रही थी फ्रंट पेज पर ब्रेकिंग यूज में क्या कुछ चल रहा था अधालत में भी नजाने कितने मामले उठाए गए थे लेकिन जब अब कर्तवेपत बन गया वे लोग भी दभी जुबान में कहले रहा अच्छा हुआ है कुछ देश की शोभा बढ़ाने वाला है और मुझे विश्वास है कुछ समय बात भारत मंडपम के लिए भी वो टोली खुल करके बोले आना बोले लेकिन फीतर से तो स्विकार करेगी और हो सकता है किसी एक समारों मैं यहां करके लेक्चर देने भी आ जाएंगे कोई भी देश हो कोई भी समाज हो वह तुकड़ों में सोच कर तुकड़ों में काम करके आगे नहीं बढ़ सकता आज एक कन्वेंशन सेंटर यह भारत मंडपम इस बात का भी गवा है कि हमारी सरकार कैसे होलिस्टिक तरीके से बहुत दूर की सोच कर काम कर रही है कि इस जैसे सेंटर में आना आसान हो कि देश विदेश की बड़ी बड़ी कंपनियां यहां आ सके इसलिए आज भारत एक सो साट से जादा देशों को ई-कन्फरेंस वीजा भी की सुविदा दे रहा है यहने सिर्फ यह बनाया ऐसा नहीं है पूरी सप्लाइज चेंड रहे है सिस्ट्रिम चेंड उसकी व्यवस्ता की है 2014 में दिल्ली एरपोर्ट की केपिसिटी भी सालाना करीब पांच करोड यात्रियों को हिंडल करने की थी आज ये भी बढ़कर सालाना साड़े साथ करोड पैसेंजर हो चुकी है टर्मिनल टू और चौथा रनवे भी शुरू हो चुका है ग्रेटर नौइडा के जीवर में इंटर्नेश्टल एरपोर्ट शुरू होने के बाद इसे और शक्ति में लेगी भीते वर्सों में दिल्ली एंसियार में होस्पिटालिटी इंडस्ट्री होटल इंडस्ट्री का भी काफी विस्तार हुआ है यानि कॉन्फरंस टूरिजम के लिए एक पूरा एको सिस्टिम बनाने का हमने बिल्कुल प्लान वे में प्रयास किया है साथियों इसके अलावा भी यहां राजधानी दिल्ली में भी बीते वर्षों में जो निर्मान हुए है वो देश का गौरो बढ़ा रहे हैं कौन भारती होगा जिसका सर देश की नई सांसत देख करके उंचा नहीं होगा आज दिल्ली में नेशनल वार मेमोरियल है पुलीस मेमोरियल है बाबा साब आम बेड़ कर मेमोरियल है आज करतब ये पत के आसपास सरकार के आधुनिक आफिसे तबतर उस पर बहुत तेजी से काम चल रहा है हमें वर्क का जल्द कल्चर भी बदलना है वर्क एंवार्मेंट भी बदलना है आप सब ने देखा होगा प्रामिनिस्टर्स बिजियम से आज नई पीडी को देश के सभी पुर्व प्रधान मंत्रियों के बारे में वहाँ जानने का मौका मिल रहा है जल्द ही दिल्ली में और ये भी आप लोगों के लिए खुशकबरी होगी जल्द ही दिल्ली में दुनिया का सबसे बड़ा और जब मैं कहता हूँ दुनिया का सबसे बड़ा मतलब दुनिया का सबसे बड़ा दुनिया का सबसे बड़ा मुजियम यूगे यूगीन भारत भी बनने जा रहा है साथियों आज पूरी दुनिया भारत की और देख रही है भारत आज वो हासिल कर रहा है जो कोई पहले अकल्पनिय था कोई सोच भी नहीं सकता था विक्सित होने के लिए हमें बड़ा सोचना ही होगा बड़े लक्षा हासिल करने ही होंगे इसलिए धिंग भी ड्रीम भी एक भी इस सिध्धांत को अपनाते हुए भारता तेजी से आगे बढ़ रहा है और कहां भी गया है इतने उंचे उठो की इतने उंचे उठो की जितना उठा गगन है हम पहले से बड़ा निर्मार कर रहे हैं हम पहले से बैतन निर्मार कर रहे हैं हम पहले से तेज गती से निर्मार कर रहे हैं पूर्वत से लेकर पश्चिम तक उत्तर से लेकर दक्षिन तक भारत का इंफ्रासेक्टर बदल रहा है दुनिया का सबसे बड़ा सोलार विंट पार्क आज भारत में बन रहा है दुनिया का सबसे उंचा रेल ब्रीज आज भारत में है दस अजार फीट से अधिक की उंचाई पर दुनिया की सबसे लंबी टनेल आज भारत में है दुनिया की सबसे उंची मोटरेबल रोड आज भारत में है दुनिया का सबसे बड़ा क्रिकेट स्टेडियम आज भारत में है दुनिया की सबसे उंची प्रतिमा आज भारत में है एसिया का दूसरा सबसे बड़ा रेल रोड बीज भी भारत में है आज भारत दुनिया के उन देशों में हैं जहां ग्रीन हाइड्रोजन पर इतना बड़ा काम हो रहा है साथियों आज हमारी सरकार के स्थम और पिछले तर्म के कारियों का परड़ाम पूरा देश देख रहा है आज देश का विश्वास पक्का हो गया है कि अब भारत की विकास यात्रा रुकने वाली नहीं है आप जानते हैं कि हमारे पहले टम की शुरुवात में भारत वर्ल एकोनामी में दसवे नंबर पे था जब मुझे आप लोगों ने काम दिया था हम अब दस नंबर ही थे दूसरे टम में आज भारत दुनिया की पाँचवी सबसे बड़ी एकोनामी है और यह ट्रेक रेकोड के आधार पर बातों बातों में नहीं ट्रेक रेकोड के आधार पर मैं कह रहा हूं मैं देश को ये भी विश्वात दिलाऊंगा कि तीसरे टम में तीसरे टम में दुनिया की पहली तीन एकोनामीज में एक नाम भारत का होगा याने तीसरे टम में पहली तीन एकोनामी में गर्व के साथ हिंदुस्तान खड़ा होगा दोस्तों थार टम टॉप थ्री एकोनामी पहुंचके रहेगा भारत और ये मोदी की गारंटी है मैं देश वाजियों को ये भी विश्वाद दिलाऊंगा कि दो हजार चोईस के बाद हमारे तीसरे टम में देश की विकास यात्रा और तेजी से बढ़ेगी और मेरे तीसरे कारकाल में आप अपने सपने अपनी आँखों के सामने पूरे होते देखेंगे साथ्यों आज भारत में नव निर्मान की क्रांती चल रही है बीते नव साल में भारत में आधुनिक इंफ्रासेक्टर के निर्मान के लिए करीब करीब 34 लाग करोड रुपिय खर्च किये रहे हैं 34 लाग करोड इस साल के बजेट में भी केपिटल एक्सपेंडिचर दस लाग करोड रुपे रखा गया है नए एरपोर्ट नए एक्सप्रेस वे नए रेल रूट नए ब्रीज नए अस्पदाल आज भारत जी स्पीड और स्केल पर काम कर रहा है यह वाग कही अभूद पुर्व है सप्तर साल में यह और मैं किसी की आलोचना करने के लिए नहीं कह रहा हूँ लेकिन हिसाब किताब के लिए कुछ रेफरेंस जरूरी होता है और इसलिए मैं उस रेफरेंस के आधार में बात कर रहा हूँ कि बीस हजार किलोमेटर जबकि पिछले नव साल में भारत में करीब करीब चालीस हजार किलोमेटर रेल लाइनों का इलेक्ट्रिफिकेशन हुआ है 2014 से पहले हमारे देश में हर महिने सिर्फ 600 मीटर किलोमेटर मत समझना सिर्फ 600 मीटर नई मेट्रो लाइन बिछाई जा रही थी आज भारत में हर महिने 6 किलोमेटर नई मेट्रो लाइन का काम पूरा हो रहा है 2014 से पहले देश में 4 लाइक किलोमेटर से भी कम ग्रामीर सरके थी आज देश में सवा साथ लाइक किलोमेटर से भी जादा ग्रामीर सरके हैं 2014 से पहले देश में करीब करीब सत्तर के आसपास ही हमारे एरपोर्ट थे सेवन जीरो आज देश में एरपोर्ट के संख्या भी बढ़कर एक सो पचास के आसपास पहुंच रही है 2014 से पहले देश में सीटी गैस डिस्टिबिशन सिस्टिम भी सिरफ साथ शहरों में था सिक जीरों अब देश में सीटी गैस डिस्टिबिशन सिस्टिम 600 से भी जादा शहरों में पहुंच गया है साथियों कि बदलता हुआ भारत आज पुरानी चुनोतियों को समाप्त करते हुए आगे बढ़ रहा है हम समस्याओं के स्थाई समाधान पर पर्मनेंट सॉलूशन पर जोर दे रहे हैं और इसका एक उधारन पी एम गतिशक्ती नेशनल मास्टर प्लान भी है यहां उद्ध्योग जगत के साथ ही बैठें मैं चाहूं का आप जाकर उसे पॉर्टल को देखिए देश में रेल रोड जैसे फिजिकल इंफ्रसेक्टर के लिए स्कूल बनाने हो हस्पिटल बनाने हो ऐसे सोचल इंफ्रसेक्टर के लिए पी एम गतिशक्ती नेशनल मास्टर प्लान एक बहुत बड़ा गेम चेंजर साबित होने जा रहा है इसमें अलग अलग लेयर के सोला सो से ज्यादा अलग अलग लेयर के डेटा उसके अंदर डिजिटल प्लेटफरम पर लाया गया है कोशिश यही हैं देश का समय और देश का पैसा पहले की तरह बरबाद ना हो चाथियों आज भारत के सामने बहुत बड़ा आउसर है आज से सो साल पहले मैं पिछली स्ताब्दी की बात कर रहा हूँ आज से सो साल पहले जब भारत आज़ादी की जंग लड़ रहा था तो वो पिछली स्ताब्दी का तीसरा दसक मैं आपका ध्यान आकसित करना चाहता हूँ कि 1923 1930 का वो काल खड़ याद कीजिए पिछली स्ताब्दी का तीसरा दसक भारत की आज़ादी के लिए बहुत एहम था इसी प्रकार कि 21 सदी का ये तीसरा दसक भी उतना ही महत्वपून है पिछली स्ताब्दी के तीसरे दसक में ललक थी लक्ष था स्वराज्य का आज लक्ष है सम्रिद्ध भारत का विक्सिद भारत बनाने का उस तीसरे दसक में देश आज़ादी के लिए निकल पड़ा था देश के कोने कोने से आज़ादी की गुन सुनाई देती थी स्वराज आंदोलन की सभी धाराएं सभी विचार चाहे वो क्रंती का मार्ग हो या असहयोग का मार्ग हो सारे मार्ग पुर्ण रुप से जागरुत थे उर्जा से भरे हुए थे इसी का परणाम था कि इसके पचीज साल के भीतर भीतर देश आज़ाद हो गया आज़ादी का हमारा सपना साकार हुआ और इस सतावरी के इस तीसरे दसक में हमारे सामने अगले पचीज साल का लक्ष है हम समर्थ भारत का सपना लेकर विक्सीद भारत का सपना लेकर निकल पड़े हैं हमें भारत को वो उचाई देनी है उस सफलता पर पहुँचाना है जिसका सपना हर स्वतंत्रता सेनानी ने देखा था हमें इस संकल्प की सिध्धी के लिए सभी देशवासियों ने एक सो चालीस करोड हिंदुस्तानियों ने दिन रात एक कर देना है और साथियों मैं अनुभव से कहता हूं मैंने एक के बार एक सफलता हों का अपनी आँखों के सामने देखा है मैंने देश की शक्ति को भली भाती समझा है देश के सामर्थ को जाना है और उसके आधार पर मैं कहता हूं बड़े विश्वास से कहता हूं भारत मंडपम में खड़े हो करके ये सुख्ये जनों के सामने कहता हूं भारत विख्सित हो सकता है अवश्य हो सकता है भारत गरिबी दूर कर सकता है जरूर कर सकता है और मेरे इस विश्वास के पीछे जो आधार है वो भी मैं आज आपको बताना चाहता हूं नीती आयोकी रिपोर्ट पे सामने आया है कि भारत में सिर्फ पाँच साल में साड़े तेरह करोड लोग गरीबी से बाहर निकले हैं पाँच साल में और भी अंतराष्ट एजन्सिया भी यह कह रही है कि भारत में अती गरीबी जो है अक्स्ट्रीम पोवर्टी वो खत्म होने के कगार पर हो रहा है यानि बीते नव वर्षों में देश ने जो नीतिया बढ़ाई है जो निरने लिए हैं वो देश को सही दिशा में ले जा रहे हैं साथ्यों देश का विकात तभी हो सकता है जब कि नियत साफ हो नीति सही हो देश में सार्थक परिवर्था लाने के लिए उपयुक्त नीति हो भारत की प्रसिडेंसी के दवरान पूरे देश पहो रहे जीट्वएंटी के आयोजन भी इसका एक प्रेरक उदाहरन है हमने जीट्वएंटी को सिर्व एक शहर एक स्थान तक सिमित नहीं रखा हम जीट्वेंटी की बैठकों को देश के पचास से ज़्यादा शहरों में ले गए हमने इसके माध्यम से भारत भारत की विवित्ता को शोकेश किया है हमने दुनिया को दिखाया कि भारत की सांस्कृतिक शक्ति क्या है भारत की विरासत क्या है विवित्ताओं के बीच भी भारत किस प्रकार से प्रगति कर रहा है भारत किस प्रकार से विवित्ता को सलिब्रेट करता है आध दुनिया भरत कि लोक इन आयोज़़ों में हिस्सा लेने के लिए भारफ आ रहें है जी ट्वेंटी की बैठाकों के लिए अनेक शहरों में नई सुविधाओं का निर्मान हुआ पुरानी सुविधाओं का अधुरी करन हुआ इससे देश का फाइदा हुआ देश के लोगों का फाइदा हुआ और यही तो सुसासन है यही तो गुड कोवनन्स है Nation First Citizen First की भावना पर चलते हुए ही हम भारत को विक्सित भारत बनाने वाले साथ क्यों इस महत्वपुन अउसर पर आप सबका यहां आना यह अपने आप में आपके दिल के कौने में भी भारत के जिए जो सपने पड़े हैं न उन सपनों को खाद पान्दी देने का ही अउसर है एक बार फिर भारत मंडपम जैसी एक शांदार सुविधा के लिए दिल्ली के लोगों को देश के लोगों को मैं बहुत-बहुत पधाई देता हूं और इतनी बड़ी आजाज में आप आये मैं आपका फिर से एक बार स्वागत और अभिन्दन करता हूं धन्यवाद आपका बहुत-बहुत धन्यवाद मानने प्रधान मंत्री जी आपके उद्वेरक उद्भोधन के लिए आपका फिर से आभार देश को पुना परम वैभव की और ले जाने को समर पे विकास सुशासन के नए युग की नीव रखकर विकास के नए अध्याय का प्रारंब करने वाले विश्व मंच पर भारत की साख को पढ़ाने वाले हमारे देश के सलवप्रियव माननीय प्रधान मंत्यजी का हार दिक आभार आप सब से नरोध करूँगी आप सब लोग क्रिपए अपने अपने स्थान पर बने रहें जब आप सब यहां से प्रस्थान करें तो क्रिपए इस बात का ध्यान रखें कि आप जिस द्वार से आएं हैं उसी द्वार से उसी राह से बाहर जाएंगे और आपके आगे जो लोग अगली सीटों पर बैठे हैं